हे एवरीवन, मैं Soffiyan Qureshi आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके इस YouTube channel the simple science में। आज हम लोग Diabetes यानी शुगर की बीमारी के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम लोग ये देखेंगे कि Diabetes किसे कहते हैं और Diabetes नाम की बीमारी कैसे हो जाती है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे ब्लड के अंदर जब शुगर लेवल बढ़ जाता है या ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है, इसी को हम लोग Diabetes कहते हैं। आइए इसको थोड़ा और आसान भाषा में समझते हैं। जब भी हम लोग खाना खाते हैं तो खाना हमारी बॉडी में जाने के बाद वो शुगर या ग्लूकोज बन जाता है। शुगर या ग्लूकोज बनने के बाद ये खाना हमारे डायरेक्ट ब्लड में चला जाता है और ब्लड के अंदर शुगर या ग्लूकोज की क्वांटिटी या लेवल बढ़ जाती है। जब शुगर या ग्लूकोज की क्वांटिटी हमारी बॉडी के अंदर बढ़ जाती है तो हमारे बॉडी के अंदर एक ऑर्गन होता है जिसका नाम होता है Pancreas. तो ये Pancreas अपना काम दिखाना शुरू कर देते हैं। Pancreas एक हार्मोन बनाते हैं जिसका नाम होता है Insulin, और ये Insulin का काम होता है कि जो शुगर या ग्लूकोज ब्लड के अंदर है उसको ब्लड में से निकालकर बॉडी के सेल्स में डाल देना, ये काम होता है Insulin का। लेकिन किसी व्यक्ति के बॉडी के अंदर Insulin एक प्रॉपर क्वांटिटी के अंदर बन नहीं पाते और उनकी ब्लड के अंदर ग्लूकोज और शुगर की लेवल बढ़ जाती है। जब ब्लड के अंदर ग्लूकोज या शुगर की लेवल बढ़ जाती है, इसी को हम लोग कहते हैं Diabetes. अब Diabetes तीन किस्म के होते हैं, एक होता है Diabetes टाइप वन, दूसरा होता है Diabetes टाइप टू और तीसरा होता है गेस्टेशन Diabetes. Diabetes टाइप वन में यह होता है कि हमारे बॉडी के जो इम्यून सेल्स होते हैं ये Pancreas के सेल्स को मार देते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर एक प्रॉपर अमाउंट का Insulin नहीं बन पाता। अगर प्रॉपर अमाउंट का Insulin नहीं बन पाएगा तो ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं होगा और हमें Diabetes नाम की बीमारी हो जाती है। Diabetes टाइप टू के अंदर यह होता है कि हमारी बॉडी प्रॉपर तरीके का Insulin नहीं बना पाती, जिसकी वजह से हम लोग बीमार हो जाते हैं। तीसरा टाइप होता है गेस्टेशन Diabetes. ये गेस्टेशन ऑफ Diabetes सिर्फ प्रेग्नेंट लेडीज को ही होता है, लेकिन जब वो बर्थ दे देते हैं तो बर्थ देने के बाद ये कंडीशन वापस से नॉर्मल हो जाती है। Diabetes की वजह से हमारी आंखों की रोशनी जा सकती है, हम लोग अंधे हो सकते हैं, हमें हार्ट अटैक आ सकता है, हमारी किडनी फेल हो सकती है, साथ ही साथ हमें डेंटल प्रॉब्लम हो सकते हैं, दांतों के बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो Diabetes को कंट्रोल में रखना हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर कोई व्यक्ति Diabetes से सफर करता है तो उसे time to time oral medicine या Insulin के इंजेक्शंस टाइम टू टाइम लेने पड़ेंगे ताकि उसका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर Subscribe जरूर कीजिए। Thank you.